जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तिलक लगा के आप सबों का स्वागत कर रहा हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि परीक्षा में बार बार पूछे जा रहे हैं और आने वाले परीक्षा में फिर से पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और आपका एग्जाम के लिए फ़ायदा उठाइएगा। तो यहाँ पे मैं क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ। इस क्वेश्चंस का नाम क्या है? ये क्वेश्चन का नाम है उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में उपयोग को लिखें। उत्तल दर्पण तथा उपयोग लिखें, या तो उनका दोनों का अंतर बताना है कि दोनों का अंतर क्या है। ये अंतर वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण के लिए। और ये क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था पहले भी 2015 में, 2016 में और 2019 में। तो मैंने सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है इस वीडियो में। तो इस, इसी क्वेश्चन को और समझिएगा, सिर्फ एक क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट तरीका है। मैं बहुत आसान तरीके से समझाऊंगा कि इसमें क्या हो रहा है, किस तरीके से उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में हम लोग अंतर लिख पाएंगे। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए इसी तरह वीडियो को पाने के लिए। तो चलते हैं क्वेश्चन के साथ, आंसर भी देखेंगे और इसका पूरी समझदारी से समझेंगे कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में क्या अंतर होता है। ठीक है, तो चलते हैं। आंसर आपके सामने आ चुका है। आंसर क्या कहता है समझिएगा। बोलता है कि क्वेश्चन पहले क्या है, उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर लिखिए, है ना। उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण दोनों में अंतर पूछा है। तो आपको क्या करना है, मैंने एक साइड इधर इधर साइड जो मैंने उत्तल के बारे में लिख दिया है और इधर मैंने अवतल दर्पण के बारे में लिख दिया है। तो दोनों चीज़ों को समझेंगे। उसके पहले मैं हमको लिखने का क्या तरीका होगा आंसर का, पहले आप उत्तर लिखेंगे, उत्तर लिखे डैश देंगे और लिखेंगे क्या, उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर निम्न है। क्या लिखेंगे, उत्तल दर्पण तथा अवतल दर्पण में अंतर क्या है, निम्न है। अब आगे बढ़ते हैं, एक नंबर दीजिएगा और एक नंबर देने के बाद आप पहले उत्तल दर्पण के बारे में लिखेंगे। एक साइड में उत्तल दर्पण है तो इधर लिखेंगे। उत्तल दर्पण के बारे में क्या लिखेंगे, कहेंगे कि इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल बाहर को उभरा हुआ होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें जो परावर्तन करता है ना, जो परावर्तन करता है जहाँ से प्रकाश टकराने के बाद लौटता है ना, वो चमकीला जो तल होता है, वो तल जो होता है वो बाहर की ओर क्या होता है, उभरा हुआ होता है, मतलब उठा हुआ होता है। अब यहाँ की बात करूँगा अवतल दर्पण के बारे में, तो उसमें क्या है कि इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला भाग जो होता है तल, अंदर के अंदर क्या होता है, धंसा हुआ होता है। अंदर क्या होता है, धंसा हुआ होता है। किसमें, अवतल में। अवतल भाई साहब में परावर्तन करने वाला जो सतह होता है ना, वो चमकीला तल, वो क्या क्या होता है, अंदर की ओर क्या होता है, धंसा होता है, और इसमें क्या होता है, उठा हुआ होता है। ठीक है, यही दोनों में अंतर आ रहा है। देखिए ना, अंतर आ रहा है ना। अब आगे चलते हैं, दूसरा नंबर पॉइंट में देखिएगा। दूसरा नंबर पॉइंट क्या कहता है समझिएगा। बोल रहा है दूसरा नंबर पॉइंट कि आप उत्तल दर्पण में, किसमें, उत्तल दर्पण में आभासी तथा सीधा प्रतिबिंब बनता है। किसमें बनता है, आपका उत्तल दर्पण जो है उसमें आपका क्या बनता है, आभासी तथा सीधा प्रतिबिंब बनता है। कैसा बनता है? आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। और इसमें क्या भाई साहब जो है आपका Avtal Darpan जो है उसके बारे में क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि वास्तविक भी प्रतिबिंब हम बनाते हैं तथा आभासी प्रतिबिंब दोनों बनाते हैं, वास्तविक आभासी दोनों बनाते हैं। और इसमें आभासी और सीधा सिर्फ बन रहा था, है ना, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, वास्तविक तथा आभासी दोनों प्रकार के क्या कर रहे हैं, प्रतिबिंब बना रहा है। कौन? अवतल भाई साहब, है ना। अवतल भाई साहब में वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं। और आगे क्या बात कर रही है, देखो आगे बात कर रहा है पॉइंट नंबर तीसरा में और तीसरा चौथा में देख लीजिएगा, इसमें छोटा प्रतिबिंब बनता है। किसमें? उत्तल दर्पण में हमेशा आपका क्या होता है, छोटा प्रतिबिंब बनता है। छोटा प्रतिबिंब। उत्तल दर्पण का क्या मतलब है, ये हमारा वैसा दर्पण है ना जो कि साइड मिरर के रूप में काम आता है, तो ये उत्तल दर्पण, इसमें छोटा प्रतिबिंब बनता है। और इसमें, इसमें क्या बोल रहे हैं, ये प्रतिबिंब जो है उल्टा और सीधा दोनों बनता है। इसमें तो बोला था सीधा बनता है और आभासी, लेकिन ये जो है आपका अवतल जो है, है ना, Avtal Darpan जो है उसमें उल्टा और सीधा दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बन रहा है। किसमें? उल्टा और सीधा दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बन रहा है। और इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कह रहा है, इसमें बोल रहा है प्रतिबिंब, इसमें प्रतिबिंब बड़ा छोटा तथा वस्तु का आकार का बराबर का प्रतिबिंब बनता है। कैसा? यानी कि अवतल भाई साहब में है वस्तु से छोटा भी प्रतिबिंब बना देता है, वस्तु से बड़ा भी प्रतिबिंब बना देता है और वस्तु के बराबर प्रतिबिंब बना देता है, है ना। मतलब तीनों टाइप का प्रतिबिंब बना देता है। कौन सा? Avtal Darpan. तो ये हमारा Avtal Darpan हो गया और इधर हो गया हमारा उत्तल दर्पण। तो ये सभी हमारे कॉन्सेप्ट में आ गया होगा आपका। I hope अच्छा लगा होगा, समझ में आ गया होगा। अगर यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार का वीडियो करने के लिए। और अगर कहीं पढ़ने वाले लोग हैं तो उनको ज़रूर भेज दीजिएगा। तो I hope समझ में आ गया होगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।